शक्स की आँख में फसी थी अजीब सी चीज डॉक्टरों ने CT स्कैन किया तो देख कर रह गए हैरान पेट में अजीब और गरीब चीज़ें फसने की खबरें अकसर आती रहती है चीन में भी ऐसा ही एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है यहां एक 51 वर्ष ये शक्स की पेट में एक अजीब सी चीज फासी थी जब डॉक्टरों ने CT स्कैन किया तो देख कर वो भी हैरान रह गए दरसल गुआंगडों प्रांत के शेंजेन शेहर में रहने वाले ली ने 20 साल पहले आत्महत्या करने की कोशिश की थी क्यूंकि उसे बताया गया था कि वे HIV से पीर थें इस कारण वह तनाव में आ गया था और आत्महत्या करने के लिए टूथब रष निगल लिया था इसी साल जून महीने में जब ली के पेट में भयानक दर्ध हुआ तो उसे अस्पताल में भरती कराया गया इस दोरान डॉक्टरों ने उसका CT स्कैन किया तो उसकी छोटी आत में एक अजीब सी चीच फासी हुई देखी जब डॉक्टरों ने इस बारे में ली से पूछा तो उसने बताया कि वे HIV 20 साल पुराना टूथब रष हो सकता है जो उसने आत महत्या करने के लिए निगल लिया था हाला कि डॉक्टरों ने ओपरेशन कर ली के पेट से वो टूथ ब्रष निकाल लिया है डॉक्टर लियू के मताबिक वे टूथ ब्रष ली के पेट में कई सालों तक रहा होगा और धीरे धीरे जाकर उसकी छोटी आत में फस गया होगा डॉक्टर लियू ने बताया कि अगर समय रहते आत में फसे टूथ ब्रष को नहीं निकाला गया होता तो वे ली के लिवर तक पहुंच सकता था और इसके कारण उसकी जान भी जा सकती थी